Welcome दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Rajendra nursing academy में। तो दोस्तों NORCET SPECIAL MCQ SESSION की सीरीज चल रही है और ये क्लास नंबर जो है आज छः होने वाली है। इससे पहले पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लासें मैं करवा चुका हूं, जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए गए थे। तो अगर आपने वो क्लासें नहीं देखी है तो प्लीज़ क्लास को ज़रूर देखना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और इस वीडियो को लाइक जरूर करना। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, मुझे मोटिवेशन मिलेगा और आप, मैं आप सभी के लिए बेहतरीन से बेहतरीन क्लास लेकर आऊँगा। चलिए पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं कि a position given in shock, a position given in shock, shock venous return to heart, कि जब शॉक का मतलब है कि सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर जो है बिल्कुल कम हो जाता है, तो तब जो है शॉक के टाइम कौन सी पोजीशन अपने को देनी चाहिए जो शॉक से रिलीव करवाने की हेल्प करती है। पहली है टेंडलबर्ग पोजीशन, दूसरा ऑप्शन है रिवर्स टेंडलबर्ग पोजीशन, तीसरा है रिकॉम्बिनेट पोजीशन, चौथा है लेटरल पोजीशन। जल्दी से बताइए दोस्तों कि venous return to heart, heart की तरफ वीनस सप्लाई जो होगी वो कौन सी पोजीशन में देखने को मिलती है। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि शॉक और वीनस रिटर्न हार्ट के लिए जो पोजीशन दी जाती है वो जल्दी से सबसे पहले तो मुझे इसका राइट आंसर दे दीजिए, कौन सी पोजीशन देनी है। तो आप कंफ्यूज हो रहे होंगे ए और बी के अंदर कि टेंडलबर्ग क्या होता है। टेंडलबर्ग के अंदर क्या होता है, हेड एलिवेटेड होता है और जो है लेग जो है वो नीचे की तरफ होते हैं, हेड एलिवेटेड होता है। तो रिवर्स टेंडलबर्ग में जस्ट इसका ऑपोजिट होता है, लेग एलिवेटेड होते हैं, हेड डाउनवर्ड होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी से सभी राइट आंसर पुट करें कमेंट बॉक्स में, then उसके बाद ही इस क्वेश्चन को आगे बढ़ाया जाएगा। तो जल्दी सी राइट आंसर जल्दी सी कमेंट बॉक्स में दे दीजिए सभी। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों reverse Trendelenburg position, option B जो है वो इसका राइट आंसर होने वाला है। क्या ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर होने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Vitamin K deficiency caused by, vitamin K की डेफिशिएंसी से क्या हो सकता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एम्स के अंदर ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है। तो एनीमिया हो सकता है, हेमरेज हो सकता है, रिकेट्स हो सकता है, स्कर्वी हो सकता है। तो दोस्तों जल्दी से आप राइट आंसर कमेंट बॉक्स में पुट कर दीजिए। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, स्कर्वी जो होता है वो विटामिन सी की डेफिशिएंसी से होता है। किसकी डेफिशिएंसी से होता है? विटामिन सी की डेफिशिएंसी से स्कर्वी होता है। और रिकेट्स जो होता है वो बच्चों के अंदर होता है विटामिन डी की डेफिशिएंसी से, विटामिन डी की डेफिशिएंसी से रिकेट्स होता है। रिकेट्स के अंदर बोल लेग्स हो जाती है। और हेमरेज जो है मैं आपको बता, एनीमिया जो होता है ब्लड की कमी से होता है, हीमोग्लोबिन की कमी से होता है, not blood, haemoglobin की डेफिशिएंसी से होता है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हेमरेज। बिल्कुल जो हेमरेज होगा कि न्यू बॉर्न बेबी के अंदर जो है हेमरेज से बचाने के लिए, ब्लीडिंग को प्रिवेंट करने के लिए विटामिन के का इंजेक्शन दिया जाता है। विटामिन के का इंजेक्शन दिया जाता है जो आईएम दिया जाएगा, इंट्रामस्कुलर दिया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आई होप आप सभी ने राइट आंसर किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third, ball and socket joint. Ball and socket joint क्या होता है? Radio ulnar joint, hinge joint, shoulder and hip joint या कार्पल। जल्दी सी राइट आंसर देना दोस्तों, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट कौन सा होता है कमेंट बॉक्स के अंदर। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है ये आज का, ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ इसका राइट आंसर पुट करें। बॉल एंड सॉकेट जॉइंट जो होता है वो कौन सा होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शोल्डर और हिप जॉइंट जो है वो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज के सेशन का question number four, most common most common site taken bone marrow, most common site taken bone marrow sample. बताओ बोन मैरो का जो सैंपल लेना है वो उसके लिए मोस्ट कॉमन साइट क्या होगी? पहला ऑप्शन आपके लिए है फीमर, दूसरा है रेडियल, तीसरा ऑप्शन है इलियाक क्रेस्ट, चौथा ऑप्शन है टीबिया। तो जल्दी सी राइट आंसर कमेंट बॉक्स में, इधर कमेंट बॉक्स में पुट करें जल्दी सी लाइव चैट के अंदर मुझे बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। जल्दी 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 करें दोस्तों, बहुत ही शानदार क्वेश्चन चल रहा है। बताइए मोस्ट कॉमन साइट क्या रहेगी बोन मैरो सैंपल को लेने की? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी। जिन्होंने भी ऑप्शन सी दिया है कॉन्ग्रेचुलेसन, बहुत अच्छी तैयारी है आप सभी की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, sudden outbreak of disease in community. अब ये क्वेश्चन आप सभी के लिए मैं होमवर्क रखूँगा, होमवर्क है आप सभी के लिए क्वेश्चन। जो बच्चा इस क्वेश्चन का सही आंसर कमेंट बॉक्स में देगा उसका सिलेक्शन ज़रूर होगा, उसकी तैयारी बहुत अच्छी है। Sudden outbreak of disease in community, मैं इसका आप सभी कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर पुट करना। देन लास्ट में, क्लास के लास्ट में नहीं, आज के दिन के लास्ट में शाम को मैं इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, वहाँ से देख लेना। और ये होमवर्क है आप सभी के लिए, अगर आप ईमानदारी से पढ़ना चाहते हो, ईमानदारी से सिलेक्शन लेना है तो दोस्तों इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर पुट कर देना। Sudden outbreak of in community, pandemic, endemic, epidemic, sporadic. जल्दी से जल्दी इसका राइट आंसर जो है कमेंट बॉक्स में करना, लाइव चैट में नहीं, कमेंट बॉक्स के अंदर इसका राइट आंसर करना। एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि नॉरसेट का फेवरेट क्वेश्चन है और हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम का जो है वो फेवरेट क्वेश्चन है, वो है fifth vital sign is. Fifth vital sign किसे कहते हैं? तो दोस्तों fifth vital sign most important question है। आई थिंक आप सभी को इसका राइट आंसर पता होगा। मैंने वाइटल साइन जब करवाया था तो अच्छे से पढ़ा दिया था, और अगर वाइटल साइन आपने नहीं पढ़ा है तो पीछे वीडियो है थ्योरी वाले सेशन में, आप पढ़ लेना दोस्तों।
तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा पेन। पेन जो है इसका राइट आंसर होगा। पेन जो होता है वो फिफ्थ वाइटल साइन होता है। चलिए, drug metabolism occurs in, drug का मेटाबॉलिज्म कहाँ पर होता है? जल्दी से राइट आंसर देना दोस्तों। ड्रग का मेटाबॉलिज्म कहाँ पर देखने को मिलता है? लीवर में, पेनक्रियाज में, किडनी में या स्प्लीन में? तो ड्रग का जो मेटाबॉलिज्म होता है, जल्दी करें दोस्तों, कमेंट बॉक्स के अंदर इसका राइट आंसर जरूर पुट करें। और प्लीज़ जितने भी मेरे साथी वीडियो देख रहे हैं, भगवान आप सभी का भला करेगा, आपकी तैयारी अच्छी होगी, आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। आप सभी जो है का, जो है सहयोग करें Rajendra nursing academy का। Please like this video और सब्सक्राइब दिस चैनल। तो अपने अपना आपका अपना चैनल है दोस्तों, लाइक किया करो इसको, वीडियोज़ को लाइक किया करो, मुझे मोटिवेशन मिलेगा, फिर मैं आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन कंटेंट लेकर आऊँगा। और आप सभी जो है इसको अपना मानते हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। चलिए, ड्रग मेटाबॉलिज्म, इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, लीवर के अंदर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Drug of choice of bipolar disorder. Bipolar disorder की ड्रग ऑफ चॉइस क्या रहेगी दोस्तों? ड्रग ऑफ चॉइस क्या रहेगी बाइपोलर डिसऑर्डर? बाइपोलर डिसऑर्डर की डिप्रेशन और मैनिया होता है। बाइपोलर में क्या होता है? एक तो डिप्रेशन होता है, एक मैनिया होता है। तो इसकी ड्रग ऑफ चॉइस जो रहेगी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में पुट करें। देन उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं अपन। दीजिए दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? नाइट टाइम ब्लैडर को कंट्रोल करने में इमिप्रामाइन का रोल होता है, यही याद रखना आप। सीजर में डाइजापाम का यूज होता है, याद रखना। लिथियम कार्बोनेट इसका राइट आंसर होगा दोस्तों। बाइपोलर डिसऑर्डर के लिए ड्रग ऑफ चॉइस होती है वो लिथियम कार्बोनेट होती है। क्या होती है? लिथियम कार्बोनेट होती है। इसका राइट आंसर जो रहेगा दोस्तों वो ऑप्शन ए रहेगा। क्या रहेगा? Option A. दोस्तों वीडियो के लास्ट में मैं आपसे पूछूंगा कि आप आपके कितने आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए जो मैंने करवाए उसमें से। चलिए बताइए, bluish discolouration of cervix, cervix का ब्लूइश डिस्कलरेशन कहलाता है, क्या कहलाता है दोस्तों बताइए? सर्विक्स का bluish discolouration, Chadwick sign, Hegar sign, Jacquemier sign या फिर पल्सेशन। बताइए पल्सेशन क्या होता है? लेटरल फोर्निक्स में पल्सेशन, पल्स जैसा फील होता है, पल्सेटाइल फील होता है। जैकमर साइन क्या होता है? Bluish discolouration of vagina. Jacquemier sign क्या होता है? Bluish discolouration of vagina. Hegar sign क्या होता है? सॉफ्टनिंग ऑफ यूट्रस। और चैडविक साइन होता है ब्लूइश डिस्कलरेशन ऑफ सर्विक्स। क्या दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number ten, tracheostomy changes after how many time. Tracheostomy को कितने समय बाद बदल देना चाहिए? प्रायोरिटी वाला क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि tracheostomy change after how many times, कितने दिनों में चेंज कर देना चाहिए। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर बताओ आप सभी पहले तो, सात दिन, दो दिन, पाँच दिन या चौदह दिन। तो मैं आपको बता दूं इसकी रेंज होती है सात से चौदह दिन। अब आप बताओ दोनों ऑप्शन में है तो आप क्या लगा कराओगे, प्रायोरिटी किसे देंगे आप, सात दिन को दोगे या चौदह दिन को प्रायोरिटी दोगे? तो जल्दी से राइट आंसर कमेंट बॉक्स में कर दीजिए दोस्तों। इसकी रेंज है सात से चौदह। प्रायोरिटी किसे दोगे, किसे मानोगे सबसे राइट? सबसे पहले बताइए आप राइट किसे मानोगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सात दिन जो है उसको राइट मान के चलेंगे अपन, प्रायोरिटी देंगे सात दिन को। चलिए राइट आंसर हो गया A. Tunnel vision found in, tunnel vision found in, बताइए टनल विजन किसे कहते हैं? टनल विजन किसे कहेंगे? कैटरेक्ट तो ओपेसिटी ऑफ लेंस होता है। क्या होता है? ओपेसिटी ऑफ लेंस होता है। कैटरेक्ट का क्वेश्चन भी आता है। Opacity of lens, opacity of lens वो तो कैटरेक्ट होता है। ग्लूकोमा इसका राइट आंसर होगा मेरे दोस्तों, ग्लूकोमा इसका राइट आंसर होने वाला है। टनल विजन ग्लूकोमा में पाया जाता है। किस में पाया जाता है? ग्लूकोमा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईयर ड्रॉप को, ईयर ड्रॉप को इंस्टिल करने का सही तरीका क्या है? ईयर ड्रॉप को इंस्टिल करने का बताइए दोस्तों, ईयर ड्रॉप को इंस्टिल करना है तो राइट वे क्या रहेगा? तो इन्फ्यूजन, इंस्टिलेशन, इंजेक्शन या टॉपिकल, बताइए। तो राइट आंसर होगा इंस्टिलेशन करना, ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल राइट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक्यूट ब्रेन डिसऑर्डर, बताइए दोस्तों एक्यूट ब्रेन डिसऑर्डर, इसका राइट आंसर क्या होगा? एक्यूट ब्रेन डिसऑर्डर का किस प्रकार का डिसऑर्डर है एक्यूट ब्रेन डिसऑर्डर, बताइए जल्दी सी राइट आंसर पुट कीजिए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा एक्यूट ब्रेन डिसऑर्डर का दोस्तों मेमोरी, मेमोरी बिल्कुल मेमोरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question, oxygen administer indicate करता है कि कब ऑक्सीजन को एडमिनिस्टर करना है, ये इंडिकेट कब करेगा? जब S P O two ninety five percent से ज़्यादा होगा, ये तो नॉर्मल होता है, ये तो इंडिकेट नहीं करता। S P O two ninety percent से कम है, बिल्कुल यही इंडिकेट करेगा। ऑप्शन बी जो है इसका राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इसका राइट आंसर देना दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि oxygen administer in child by nasal cannula, nasal cannula के द्वारा कितनी ऑक्सीजन एडमिनिस्टर की जाती है? जल्दी जल्दी राइट आंसर पुट करें दोस्तों कमेंट बॉक्स के अंदर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Up to five litre, six to ten litre, ten to fifteen litre या फिर थ्री लीटर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, थ्री लीटर जो है इसका राइट आंसर होगा, तीन लीटर। तो ये पंद्रह क्वेश्चन हो गए दोस्तों। ये था आज का शानदार सेशन। थोड़ा सा सेट टाइम कम होने की वजह से छोटा सेशन करवाया जा रहा है, लेकिन ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जितने भी मैंने क्वेश्चन करवाए हैं इंपॉर्टेंट है। पंद्रह क्वेश्चन मैंने आप आपको करवाए हैं और पंद्रह में से आप पंद्रह में से एक क्वेश्चन आपको होमवर्क दिया है। तो आप चौदह क्वेश्चन में से आपके कितने नंबर आ रहे हैं, कितने सही हो रहे हैं, आप बताना। चौदह में से कितने कितने क्वेश्चन आपने सही किए कमेंट करके ज़रूर बताना। और एक क्वेश्चन जो मैंने आपको होमवर्क दिया है तो उसका राइट आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिख देना, क्योंकि रात को मैं उसका जो राइट आंसर है वो कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा। तो प्लीज़ आप इस पर ध्यान देना, वीडियोज़ को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, अपने दोस्तों से भी करवाना। और बहुत ही जल्द दोस्तों, बहुत ही जल्द अपनी अपनी यूट्यूब फैमिली है वो पाँच हज़ार की होने वाली है। तो आप सभी से मेरा निवेदन है कि थोड़ा थोड़ा सहयोग करें। आप सात सब्सक्राइबर की कमी है, कितनी? सात सब्सक्राइबर की कमी है। सात सब्सक्राइबर के बाद अप, अपनी यूट्यूब फैमिली फाइव के हो जाएगी। जो आपका प्यार स्नेह सहयोग रहा है इसको बरकरार रखना दोस्तों, और आपको बेहतरीन से बेहतरीन चीज़ हम देंगे, बिल्कुल शानदार लेवल का कंटेंट देंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। तो फाइव के फाइव के जल्द ही होने वाले हैं, अगर आपका सहयोग रहा तो आज ही हो जाएंगे। सिर्फ सात सब्सक्राइबर की कमी है। तो आप सभी से मेरा विनम्र निवेदन है कि थोड़ा सा कोशिश करें और सात बच्चों अपने सात दोस्तों को शेयर कर कर बोले कि सब्सक्राइब करें दीजिए इस चैनल को, अपनी पाँच हज़ार की फैमिली, पाँच हज़ार की फैमिली हो जाएगी। चलिए दोस्तों, thank you, thank you so much. मिलते हैं शाम को इमेज बेस्ड क्वेश्चन की क्लास में। वो क्लास ज़रूर देखा करो दोस्तों, इमेज बेस्ड क्वेश्चन वाली क्लास ज़रूर देखा करो, क्योंकि तीन से चार, चार से पाँच क्वेश्चन ऐसे होंगे जो डायरेक्ट आपको उसी क्लास से देखने को मिल जाएंगे एम्स के एग्जाम में, नॉर्सेट के एग्जाम में। तो उस क्लास को बिल्कुल मिस मत करा करो। शाम को साढ़े नौ बजे डेली क्लास होती है, सॉरी रात को साढ़े नौ बजे डेली क्लास होती है, उस क्लास को ज़रूर अटेंड किया करो। उसमें डेली दस आपको जो है इमेज बेस के क्वेश्चन करवाए जाते हैं, तो दस क्वेश्चन आपको इमेज बेस के वहाँ पर मिल रहे हैं। धीरे धीरे डेली दस दस करके बहुत सारे हो जाएंगे दोस्तों, इतनी सारी इमेजेस हो जाएगी जो आपको याद रह जाएगी। अगर एक साथ इतनी सारी इमेज पढ़ोगे तो याद नहीं रहेगी। डेली स्टेप बाय स्टेप दस दस इमेज बेस्ड क्वेश्चन करोगे तो आपको बहुत बड़ा बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को विराम देते हैं और मिलते हैं रात को साढ़े नौ बजे इंदर सर के साथ image based MCQ में। Thank you, thank you so much. Please like this video और सब्सक्राइब दिस चैनल और press the bell icon for more update. जो घंटी आ रही है दोस्तों पास में, सब्सक्राइब बटन के पास में घंटी आ रही होगी, उसको ज़रूर दबा के रखना। सेलेक्ट ऑल नोटिफिकेशन कर लेना, जैसे ही क्लास आएगी आपको पता चल जाएगा। चलो धन्यवाद दोस्तों, और 5000 करने में थोड़ी हेल्प करना, 7 सब्सक्राइबर की कमी है तो अपने 7 दोस्तों को शेयर कर कर सब्सक्राइब कराएं और अपनी यूट्यूब फैमिली को, Rajendra nursing academy को जो है 5000 की बुलंदियों तक पहुंचाएं, 5000 की फैमिली बनवाएं। Thank you, thank you so much.